Hello friends, welcome in my youtube channel radiology technical. Friends, आज का हमारा टॉपिक है पोस्ट ऑपरेटिव कोलेंजियोग्राफी या T-tube cholangiography. Friends, T-tube cholangiography क्या होती है, वह इसके इंडिकेशन, कॉन्ट्रा इंडिकेशन व इसके procedure के बारे में आज हम is video में जानेंगे, तो video को लास्ट तक जरूर देखें वह radiology technical चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आइए जानते हैं पोस्ट ऑपरेटिव या t-tube cholangiography के बारे में। फ्रेंड्स, लास्ट दो video में oral cholecystography और प्री ऑपरेटिव cholangiography या Intravenous cholangiography के बारे में डिस्कस किया था, जिसका लिंक is video के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे पोस्ट ऑपरेटिव cholangiography या t-tube cholangiography के बारे में। t-tube cholangiography में biliary imaging system का एक्सरे किया जाता है। इस रेडियोग्राफिक एग्जामिनेशन में कॉन्ट्रास्ट मीडिया को t-tube के माध्यम से पेशेंट के बिलियरी ट्री में इंजेक्ट किया जाता है। जब बिलियरी ट्री के अंदर रेजिडुअल गाल स्टोन मतलब पथरी की संभावना होती है तो t-tube को आमतौर पर कोलेसिस्टोग्राफी ऑपरेशन के दौरान डाला जाता है। यह स्टडी आमतौर पर सर्जरी के सेवन से टेन डेज के बाद की जाती है। इस एग्जामिनेशन में कैथेटर को पेशेंट की बॉडी के बाहर लगाकर छोड़ दिया जाता है और उसके क्लैंप को ऑफ मतलब बंद कर दिया जाता है। इसमें t-tube की साइज दस नंबर का यूज किया जाता है। अब पोस्ट ऑपरेटिव cholangiography या t-tube cholangiography के इंडिकेशंस की बात करते हैं, मतलब यह एग्जामिनेशन किस किस कंडीशन में किया जाता है। सस्पेक्टेड स्टोन इन डक्ट मतलब बिलियरी डक्ट में सस्पेक्टेड पथरी होने पर। सस्पेक्टेड बिलियरी डक्ट ऑब्स्ट्रक्शन मतलब बिलियरी डक्ट में कोई रुकावट होने पर। ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस मतलब ऑब्स्ट्रक्टिव पीलिया होने पर। Suspected lesions in biliary tract मतलब बिलियरी ट्रैक्ट में कोई सस्पेक्टेड लीजन होने पर। बिलियरी डक्ट स्टेनोसिस मतलब बाइल डक्ट सिकुड़ जाने पर। इन सभी कंडीशंस में t-tube cholangiography किया जाता है। अब कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की बात करते हैं, मतलब t-tube cholangiography को किस कंडीशन में नहीं करना चाहिए। सस्पेक्टेड प्रेगनेंसी होने पर, एलर्जी टू कॉन्ट्रास्ट मीडिया मतलब कॉन्ट्रास्ट मीडिया से पेशेंट को एलर्जी होने पर, barium study within last three days मतलब एग्जामिनेशन करने से थ्री डे पहले तक बेरियम स्टडी हुई है तो यह एग्जामिनेशन नहीं करना चाहिए। Severe infection of biliary tract मतलब बिलियरी ट्रैक्ट में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन होने पर। Non consent by patient to procedure मतलब procedure के लिए पेशेंट द्वारा सहमति पत्र नहीं भरने पर। इन सभी कंडीशंस में यह एग्जामिनेशन नहीं करना चाहिए।
अब टी ट्यूब कोलेंजियोग्राफी में यूज होने वाले इक्विपमेंट्स की बात करते हैं, मतलब यह एग्जामिनेशन करने के लिए किन किन इक्विपमेंट की ज़रूरत होती है। X-ray machine, spot film device, T tube catheter, contrast media, syringe, normal saline, gauze और स्टेराइल टॉवेल। यह सभी इक्विपमेंट टी ट्यूब कोलेंजियोग्राफी करने के लिए उपलब्ध होने चाहिए। अब patient preparation की बात करते हैं, मतलब टी ट्यूब cholangiography के लिए पेशेंट को कैसे तैयार किया जाता है। Describe the whole procedure to the patient, मतलब पेशेंट को एग्जामिनेशन से पहले पूरे procedure के बारे में बता देना चाहिए। Previous biliary tract investigation report, मतलब बिलियरी ट्रैक्ट इन्वेस्टिगेशन की प्रीवियस रिपोर्ट कलेक्ट करनी चाहिए। Tell the patient to not eat or drink four to five hour prior to the procedure, मतलब पेशेंट को बोलना चाहिए कि procedure के फोर से फाइव आवर पहले खाना व पीना नहीं करना चाहिए। Patient to remove clothing and wear hospital gown, मतलब पेशेंट के कपड़ों को रिमूव करवाकर हॉस्पिटल गाउन पहनाना चाहिए। Patient identification, correct patient, correct side, correct procedure, मतलब पेशेंट का आइडेंटिफिकेशन करना चाहिए, जैसे करेक्ट पेशेंट, करेक्ट साइड और करेक्ट procedure. अब टी ट्यूब cholangiography के procedure के बारे में बात करते हैं। The patient is position supine on x-ray table, मतलब इसके लिए सबसे पहले पेशेंट को एक्सरे टेबल पर सुपाइन मतलब सीधा लेटाया जाता है। After a scout film of abdomen, फिर एक एब्डोमन की स्काउट फिल्म ली जाती है। After turn the patient in right posterior oblique position, फिर पेशेंट की राइट पोस्टीरियर ऑब्लिक पोजीशन में टर्न करवाया जाता है। The tip of the T tube is clean with antiseptic, फिर टी ट्यूब के टिप को एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन के साथ क्लीन किया जाता है। T tube should be raised and tapped to ensure there are no bubble lurking in the tube, मतलब टी ट्यूब को ऊपर उठाकर देखा जाता है कि टी ट्यूब में कोई बबल मतलब बुलबुले नहीं हो, फिर इसे टैप कर दिया जाता है। A butterfly needle should be inserted into the tube, फिर एक बटरफ्लाई नीडल को टी ट्यूब में डाला जाता है। Dilute contrast media injected slowly from the end of T tube under fluoroscopy guidance, मतलब फ्लोरोस्कोपी गाइडेंस के अनुसार डाइल्यूट कॉन्ट्रास्ट मीडिया को स्लोली टी ट्यूब में इंजेक्ट किया जाता है।
The radiologist observed patency of duct, leakage from duct under the fluoroscopy control. मतलब रेडियोलॉजिस्ट के द्वारा फ्लोरोस्कोपी कंट्रोल में डक्ट की पेटेंसी और डक्ट में लीकेज को ऑब्जर्वेड किया जाता है। When the duct filled with the contrast media are radiographs are taken. मतलब कॉन्ट्रास्ट मीडिया इंजेक्ट करने के बाद जब डक्ट कॉन्ट्रास्ट मीडिया से भर जाती है तो रेडियोग्राफ्स लिए जाते हैं। टी ट्यूब कोलेंजियोग्राफी में रेडियोग्राफ्स या filming right posterior oblique, left anterior oblique, abdomen PA standing position में फिल्म ली जाती है। अब after care की बात करते हैं, मतलब टी ट्यूब cholangiography करने के बाद पेशेंट की क्या after care करनी चाहिए। पेशेंट सामान्य रूप से कुछ खाना पीना कर सकता है। procedure होने के बाद पेशेंट को यह एडवाइज करना चाहिए कि पेशेंट को खुजली या दाने हो सकते हैं। procedure कंप्लीट होने के बाद टी ट्यूब को रिमूव कर लेना चाहिए। पेशेंट को procedure होने के बाद कम से कम 24 आवर तक हॉस्पिटल में ऑब्जर्वेशन में रखना चाहिए। अब complications की बात करते हैं, मतलब procedure होने के बाद पेशेंट को क्या कठिनाइयाँ हो सकती है। परसिस्टेंट बिलियरी फिस्टुला, मतलब लगातार बिलियरी फिस्टुला हो सकता है, यह रेयर केस में होता है। बिलियरी पेरिटोनाइटिस हो सकता है, कोलेंजाइटिस हो सकता है। सो friends, आज का हमारा टॉपिक यहीं कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट video में ERCP मतलब एंडोस्कोपी, रेट्रोग्रेड कोलेंजियो पैनक्रिएटोग्राफी के बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा video आपको अच्छा लगे तो video को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब जरूर करें व इसके बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे आने वाली मेरे नेक्स्ट video का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा।